आप लोग देखते हैं कि हमारे देश में सबसे टफ एग्जाम में से, सबसे कठिन एग्जाम में से एक एग्जाम है आपका upsc, जिसे आप लोग सिविल सर्विस के नाम से भी जानते हैं, आईएएस के नाम से भी जानते हैं। और अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तैयारी करते हैं तो आप लोगों ने vikas divyakirti का नाम सुना होगा। दृष्टि आईएएस आप लोग जो देखते हैं ना, इसके संस्थापक हैं vikas divyakirti. और यूट्यूब यूट्यूब पर आप लोग एक चैनल भी देखते हैं दृष्टि आईएएस के नाम से, और बहुत अच्छी जानकारी आप लोगों को वहाँ मिलती रहती है। एक सरल स्वभाव के साथ आप देखते हैं कि पढ़ाते हैं और बहुत अच्छी तरह से समझाते भी हैं। तो अभी आप देख रहे होंगे कि ये काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं और ट्विटर पर ट्रेंड भी कर रहे हैं। इन्होंने माता सीता, जो आप देखते हैं कि हिंदू धर्म में भगवान श्री राम की पत्नी की बात कर रहा हूँ, उन पर कुछ टिप्पणी की थी इन्होंने, और उसी को लेकर आप देखिए कुछ लोगों की भावनाएं आहत हुई हैं और वही आप देख रहे हैं कि इनका विरोध कर रहे हैं। तो आज हम लोग क्या करेंगे कि vikas divyakirti के बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं, इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। अगर हम लोग दिव्यकीर्ति के जन्म की बात करें तो आप देखेंगे छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ तिहत्तर में भारत के जो हरियाणा राज्य है ना, इसके छोटे से जिले में हुआ था। एक बार आप लोग हरियाणा को देख लीजिए, यहाँ हरियाणा आप लोगों को दिखाई दे रहा है। अगर इसकी राजधानी अगर आप लोग देखें तो इसकी राजधानी क्या है? चंडीगढ़ है। और पंजाब की राजधानी भी चंडीगढ़ है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और इसकी सीमा पंजाब हो, राजस्थान हो, उत्तर प्रदेश हो और हिमाचल प्रदेश से लगती है। और इसे एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में राज्य बनाया गया था। और यहाँ विधानसभा में नब्बे सीटें देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में पाँच सीटें हैं, लोकसभा में दस सीटें हैं। चवालीस हज़ार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है आपका हरियाणा। तो vikas divyakirti यहीं से संबंध रखते हैं, यहीं से है वो। और इनके माता पिता की बात करें तो अध्यापन का काम करते थे, यानी कि शिक्षक थे। और शिक्षक होने की वजह से आप देखिए इनके घर में पढ़ने पढ़ाने का माहौल हमेशा से बना रहा है। और विकास सर को पढ़ाना अच्छा लगने लगा। और विकास सर को आप देखेंगे हिंदी कहानियाँ, हिंदी साहित्य का बहुत रोचक लगता था और इस वजह से उन्होंने साहित्य में पीएचडी की डिग्री हासिल की हुई है और हिंदी साहित्य ऑप्शनल भी पढ़ाते हैं। इसके अलावा उन्होंने विभिन्न प्रकार की डिग्रियां को भी हासिल किया। भारत के सबसे प्रचलित upsc परीक्षा के लिए आवेदन किया और इसमें भी आप देखिए इन्होंने सफलता हासिल की।
और आप देखेंगे कि बाद में कुछ समय के बाद इन्होंने नौकरी छो, को छोड़ दिया और नौकरी छोड़ने के बाद इन्होंने एक कोचिंग संस्था चलाई और जिसमें आप देखें कि खूब बच्चों ने खूब इन्हें प्यार दिया और पसंद किया। और इनके जो पढ़ाने का तरीका है वो सबसे हटकर ही है। आप देखेंगे कि आसानी से आप लोगों को समझ में आ जाता होगा। और जिसके बाद नौकरी छोड़कर कोचिंग संस्था चलाई इन्होंने और आप देखेंगे upsc की तैयारी करवाते हैं। और प्रतिष्ठित संस्थाओं में से एक संस्था है दृष्टि आईएएस। उन्नीस सौ निन्यानवे की बात है, उन्नीस सौ निन्यानवे में ये संस्था चालू हुई थी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि अगर हम इनकी शिक्षा की बात करें डॉक्टर विकास दिव्यकीर्ति की, तो इन्होंने आप देखेंगे कि विकास सर को हिंदी साहित्य में काफ़ी रुचि थी, इसके लिए उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने के बाद साहित्य से स्नातक, हिंदी साहित्य से स्नातक और पोस्ट ग्रेजुएशन किया। और इसके बाद विकास सर ने दिल्ली विश्वविद्यालय से इतिहास में बी ए की डिग्री भी हासिल की। इसके बाद फिलोसफी में एम फिल की पढ़ाई की और उन्होंने हिंदी साहित्य में पी एच डी की हुई है। और इसके बाद एल एल बी की डिग्री और फिर you ji C, J R F और समाजशास्त्र में से एन ई टी की परीक्षा भी पास की है। तो इसके साथ आप देखेंगे इनके पास तमाम डिग्रियां हैं। बी ए है इतिहास में, फिलोसफी में एम फिल है, हिंदी साहित्य में पी एच डी है, इसके अलावा एल एल बी की कानून की पढ़ाई भी किए हुए हैं। अगर हम लोग इनके परिवार की बात करें तो आप देखेंगे ये इनकी पत्नी का नाम अगर आप देखें तो तरुणा वर्मा है और उन्नीस सौ अंठानवे में इनकी शादी हुई थी। इनका एक पुत्र भी है, सात्विक दिव्यकीर्ति इनके बेटे का नाम है। और दृष्टि कोचिंग संस्था की सह संस्थापक भी है इनकी पत्नी। और इनकी उपलब्धियों को आप देखें तो बहुत सारी आप देखिए उपलब्धियां देखने को मिलेंगी। उन्नीस सौ छियानवे में इन्होंने सिविल सर्विस परीक्षा पास की थी। B A, M A, M M Phil और फिर आप देखें L L B, P H D भी, इस तरह की तमाम डिग्रियां इन्होंने हासिल की हुई है। चलिए, तो एक शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं, इनके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग कह सकते हैं। और इस तरह का कोई भी व्यक्ति अगर चर्चा में रहता है तो मुझे लगता है कि उसके बारे में एक सामान्य जानकारी ज़रूर आप लोग याद रखा करिएगा।